रुको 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 हाई मैं आज आपको बेबी फिडिंग मिल्क वीडियो के बारे में बता रहा हूँ लेकिन यह वीडियो एकदम रोमांचक होने वाली है क्योंकि आज मैंने लॉंग वीडियो बनाई है मैं आज आपको फर्स से स्टार्ट तक पूर और हमारा न्यूबॉउं बेबी कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना तो हम बात कर रहे हैं आज बेबी फीडिंग के बारे में तो बेबी ब्रेस्फिडंग जब भी करता है तो न्यूबॉउ बेबी के बारे में आप देख सकते है मैंने इस वीडियो के माध्यम चे बताया है कि बेबी फीडिंग मिल्क लॉग बीबी जब भी बुका होता है तो अपनी मा के पास जाके ब्रेश फीडिंग करता है और न्यू मॉम भी बहुत आनन्द में होती है अपने बेबी को ब्रेश फीडिंग कराने के लिए अक्सर अपने इंडिया में यह होता है कि बहुत सी मैलाओं को ब्रेश फिडिंग कराने में तकलिफ होती है तो उसे पाउडर का दूद भी पिलाते हैं बहुत से मेडिगल स्टोर में बेबी के पाउडर का दूद भी मिलता है और बने तब तक हमें बेबी को ब्रेश फिडिंग कराना चाहिए नटकट से बेबी को ब्रेश फिडिंग कराना बहुत ही आसान है और यह हमारा बेबी को हमने लपेटा है देखिए यह न्यू मॉम है और न्यू बॉन बेबी भी है और हमने बहुत से उडियों में आपको बताया है कि ब्रेश फीडिंग अलग-अलग तरीके से अलग-अलग दिसों में लोग करते हैं इंडिया, नेधर लेंड, पाकिस्तान, ऑस्टेलिया, अमेरिका बहुत से जगे पे ब्रेश फीडिंग करते हैं लेकिन हमने अब इंडिया में ब्रेश फीडिंग किस तरह से करते हैं उसके बारे में भी हमना आपको बुरी डिटेल में उडियों में समझाया है और आप हमारे चैनल में बहुत से उडियों देखेगए तो ब्रेश फीडिंग और नूब ओन बेबी के ब्लॉग भी है अक्सर हमें लोग पुछते हैं कि आप लॉंग वीडियो क्यों नहीं बनाते हैं तो हमने आज लॉंग वीडियो बना के आपको एक अच्छे से समझाने की कोशिश की है कि न्यू बेबी को अक्सर उसकी मौम के पास ब्रेश फिडिंग करना अच्छा लगता है और बेबी को भी अच्छा है कि ब्रेश फिडिंग की करें अच्छे से खाई लोगे अच्छे से खाई लोगे